नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर संदीप कटारिया और स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं मिथुन राशि के जातकों के लिए नवंबर माह का राशिफल, जिसमें हम चर्चा कर रहे हैं जीवन के विभिन्न पहलुओं और उनके रुझान पर। इसलिए ज्योतिष का पूरा फायदा उठाने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें। अधिकांश मिथुन राशि के जातकों के लिए यह अच्छा होगा कि वे इस महीने जीवन की गति को थोड़ा धीमा कर दें और अपने पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन, बचत और स्किल डेवलपमेंट्स के बारे में सोचना शुरू कर दें। हाँ, सभी पहलुओं के बारे में एक साथ ना सोचें, लेकिन आप उन्हें एक-एक करके ले सकते हैं। कई मिथुन राशि वालों के लिए नवंबर 2021 के पहले भाग के दौरान ग्रहों की चाल कठिन परिस्थितियों की भविष्यवाणी करती है। महीने के दूसरे भाग में वृद्धि के अच्छे अवसर मिलने की संभावनाएं हैं, इसलिए आपको अपनी सोच में सकारात्मक रहना चाहिए और जीवन में जो भी चुनौतियां आती हैं उन्हें दूर करने का प्रयास करना चाहिए। यदि आप चाहें तो आपको मित्रों और प्रोफेशनल नेटवर्क से सहायता प्राप्त हो सकती है। साथ ही ये उम्मीद की जाती है कि आपके पास अधिक खाली समय होगा और आप इसे परिवार और आत्मविकास यानी कि सेल्फ डेवलपमेंट से संबंधित मामलों में समर्पित करेंगे। यह संभावना है कि ग्रहों की चाल महीने के अधिकांश भाग के लिए अनिर्णय यानी कि इनडिसाइसिवनेस की स्थिति पैदा करेगी। एक और ऑब्जर्वेशन यह है कि आपकी दयालुता के कार्यों को दूसरों द्वारा देखा और सराहा जाएगा और आपको इस दिशा में अपनी गतिविधियों को जारी रखना चाहिए। समाज सेवा के कार्यों से जुड़ने से आपको कुछ मानसिक शांति मिलेगी। करियर का ग्राफ इस महीने प्रोफेशनल्स के लिए खुशी लाने में विफल हो सकता है। ग्रहों की स्थिति उत्साहजनक नहीं है और कार्य क्षेत्र में किसी प्रकार की कॉन्फ्लिक्ट या बहस जैसी स्थितियां हो सकती हैं। टीम मेंबर्स और सीनियर्स के साथ संबंधों पर प्रेशर आएगा। कड़ी मेहनत के बावजूद फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स गायब होंगे और आप अपने टारगेट्स को प्राप्त करने में विफल हो सकते हैं। आप ट्रेनिंग और न्यू स्किल्स डेवलपमेंट के माध्यम से अपनी प्रोफेशनल कैपेबिलिटीज में सुधार करने के बारे में भी सोच सकते हैं। महीने के अंत में आप अपने स्वास्थ्य के मामलों में व्यस्त हो सकते हैं। एक अन्य फैक्टर जो बहुत महत्वपूर्ण होगा वह है अनप्लेजेंट और नकारात्मक लोगों और स्थानों से दूर रहना, क्योंकि इसका सीधा-सीधा असर आपके स्वास्थ्य पर पड़ेगा। यदि आप किसी विवाद या मुकदमे में शामिल हैं तो निर्णय आपके खिलाफ जाने की संभावना है।
इस बात की बहुत अधिक संभावना है कि किसी भी पेंडिंग लोन एप्लीकेशन या बैंक से नए एडवांसेस के लिए नए प्रपोजल को एक या किसी और कारण से अप्रूव नहीं किया जाएगा या फिर डिले कर दिया जाएगा। इसके अलावा निवेश या नई परियोजनाओं को शुरू करने के लिए माहौल अभी अनुकूल नहीं होगा, इसलिए पहले से ही तैयार रहें। तो ये था आपकी राशि के लिए इस माह का राशिफल। अगर आप इस वीडियो को अंग्रेजी में देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और जिसका स्क्रीनशॉट आप अपनी स्क्रीन पर अभी देख रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे ज़रूर लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं या आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी वाले निशान को भी क्लिक कर लें ताकि हमारे आने वाले सभी वीडियोस की जानकारी आप तक तुरंत पहुंचे। आने वाला समय आपके लिए मंगलमय हो और खुशहाल हो, यही मेरी शुभकामनाएं हैं।